Friend, welcome back to my video. आज की इस वीडियो में हम लोग एक सीरीज शुरू कर रहे हैं जिसका नाम है चेक योर प्रिपरेशन। ये इस सीरीज का वन नंबर पार्ट है। इसमें कुल 25 प्रश्न होंगे, ठीक है, जो आपके किसी भी एग्जाम के लिए, जैसे यूपी पुलिस या फिर UP police constable, UP SI, ASI, MTS, CGL, CHSL या फिर सीपीओ या फिर रेलवे का कोई भी एग्जाम है उसके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए वीडियो में आगे तरफ बढ़ते हैं, पहले प्रश्न की तरफ। आज का पहला प्रश्न है आपका कि poverty and un British rule in India पुस्तक के लेखक कौन है? ऑप्शन है एनी बेसेंट, शशि थरूर, दादा भाई नौरोजी या जयराम नरेश। तो इसका सही जवाब की बात की जाए, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या सी, यानी कि दादा भाई नौरोजी, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, आर्सेनिक का रासायनिक प्रतीक क्या है? ऑप्शन है ए सी, ए एस, ए एन या फिर ए आर। तो इसका सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या डी, यानी कि ए आर जो है आर्सेनिक का सिंबल होता है या प्रतीक होता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, अथर्ववेद खाली स्थान खंडों का संग्रह है। कितने खंडों का संग्रह है? पंद्रह, दस, बीस या पच्चीस होना चाहिए था, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, सही जवाब की बात की जाए, सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या डी, यानी कि अथर्ववेद बीस खंडों का संग्रह है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, C H three C H two O H सूत्र वाले यौगिक का नाम क्या है? एसिटिक एसिड, एथेनॉल, क्लोरोफॉर्म या मेथेन। तो इसका सही जवाब होगा एथेनॉल, ऑप्शन संख्या बी एथेनॉल इसका सही जवाब होगा, यानी कि ऑप्शन संख्या बी सही होगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, मार्शल आर्ट डम्बे किस महाद्वीप से संबंधित है? ठीक है, मार्शल आर्ट का डम्बे फॉर्म किस महाद्वीप से संबंधित है? ऑप्शन है ऑस्ट्रेलिया, अफ्रीका, अमेरिका या फिर यूरोप। तो सही जवाब होगा अफ्रीका। ये खासकर साउथ अफ्रीका में, सॉरी पश्चिमी अफ्रीका में खेला जाता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, खाली स्थान में स्थित भगवान अयप्पा के पवित्र उपवन में मकर विलक्कु उत्सव मनाया जाता है। कहाँ पर है जहाँ पर मकर विलक्कु उत्सव मनाया जाता है? आंध्र प्रदेश में, तेलंगाना में, कर्नाटक में या केरल में? इसका जो सही जवाब होगा यह होगा ऑप्शन संख्या डी, यानी कि केरल सही जवाब होगा। आगे बढ़ते हैं अगला क्वेश्चन की तरफ। अगला क्वेश्चन है, हाँ, पेट्रोलियम में मौजूद निम्नलिखित में से कौन सा यौगिक आंतरिक दहन इंजनों और रिफाइनरियों के कुछ हिस्सों में जंग का कारण बन सकता है? ऑप्शन है सोडियम, पोटेशियम, कैल्शियम या सल्फर, ठीक है। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या डी, यानी कि सल्फर सही होगा, ठीक है। सल्फर जलने पे क्या बनाता है? एच टू ओ का निर्माण करता है, जिससे जंग लगता है, ठीक है, रिफाइनरी और दहन इंजनों में। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, भारत का चुनाव आयोग इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया देश में स्वतंत्र और निष्पक्ष चुनावों का प्रहरी है और भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में इस संस्था का से संबंधित प्रावधान सुरक्षित हैं? ठीक है, तो इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया जो है ये भारतीय संविधान के अनुच्छेद 324 में आता है। ठीक है, याद रखिएगा, ऑप्शन संख्या सी सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से क्या निष्फल भूमि बैडलैंड्स का एक मुख्य कारण है? ऑप्शन है अल्पवर्षा, खुले में शौच, अत्यधिक वनारोपण या मृदा अपरदन। इसका सही जवाब होगा मृदा अपरदन। मृदा अपरदन जो है बैडलैंड का एक मुख्य कारण होता है। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, रुजुक्की क्रोडेट्स संघ के जीव जीवों के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? पहला है इसमें पश्च गुदा पूंछ अनुपस्थित होती है। दूसरा है इसमें पृष्ठ रज्जु पाया जाता है। तीसरा है इनमें द्विउदरीय ठोस तंत्रिका रज्जु पाया जाता है। या फिर चौथा है इनमें हृदय पृष्ठीय या पार्श्व रूप में उपस्थित या अनुपस्थित होता है। सही जवाब की बात की जाए, इसका सही जवाब होगा ये ऑप्शन संख्या बी, इसमें पृष्ठ रज्जु पाया जाता है। ये सही कथन है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, द्वारम वेंकटा स्वामी नायडू निम्नलिखित में से कौन सा संगीत वाद्य यंत्र बजाया करते थे? ऑप्शन है वायलिन, मैंडोलिन, नादस्वरम या वीणा। तो बात की जाए द्वारम वेंकटा स्वामी की, तो ये बजाते थे वायलिन। ठीक है, ऑप्शन संख्या ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, प्रधानमंत्री अन्नदाता आय संरक्षण अधिनियम सॉरी अभियान पीएम आशा में खाली स्थान घटक है जो सरकारी कृषि उपज की कीमत और दक्षता के लिए नीति, भंडारण में अपव्यय और रिसाव को कम करने और वित्तीय लाभ कमाने के लिए तर्कसंगत व्याख्या करते हैं। ठीक है, कितने घटक हैं पीएम आशा में? दो, तीन, पाँच या आठ? इसका सही जवाब होगा तीन घटक हैं टोटल। ठीक है, याद रखना है, ऑप्शन संख्या बी सही होगा, तीन घटक। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल तेरह नंबर, 2011 के जनगणना के अंतरिम जनसंख्या योग के अनुसार भारत में देश की कुल बाल जनसंख्या में ग्रामीण बाल जनसंख्या का प्रतिशत कितना है? पचपन प्रतिशत, सॉरी पचपन पॉइंट दो तीन प्रतिशत, sixty two point four five percent, seventy nine point zero three percent या seventy four point zero five percent. इसका सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या D, seventy four point zero five percent. ठीक है, ऑप्शन संख्या डी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, जनवरी 1931 में महात्मा गांधी की जेल रिहाई के बाद कांग्रेस नेताओं ने भविष्य की कार्रवाई की योजना बनाने के लिए खाली स्थान में मुलाकात की। कहाँ पर मुलाकात की थी? सूरत में, इलाहाबाद में, लाहौर में या कलकत्ता में? ठीक है, ठीक है, सही जवाब होगा इलाहाबाद में। ठीक है, जो कि कहाँ पड़ता है? उत्तर प्रदेश में। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, अपशिष्ट जल उपचार की प्रक्रिया को सामान्यतः खाली स्थान उपचार कहा जाता है। सूक्ष्मजीव उपचार, जीवाणु उपचार, प्रदूषक उपचार या फिर सीवेज उपचार। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या डी, सीवेज उपचार। ठीक है, ऑप्शन संख्या डी सही होगा यहाँ पर। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, मूसी नदी निम्नलिखित में से किस नदी की सहायक नदी है? ऑप्शन है कृष्णा, गंगा, गोदावरी या यमुना। सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या ए, कृष्णा नदी की सहायक नदी है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल है, डब्ल्यू एच ओ विश्व स्वास्थ्य संगठन वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइजेशन के अनुसार निम्नलिखित में से कौन पारंपरिक पेयजल उपचार संयंत्रों में बने कीटाणु शोधन उप उत्पादों का उदाहरण नहीं है? ब्रोमेट, टाइटेनिया, क्लोरेट या क्लोराइड। सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या बी, टाइटेनिया। ठीक है, ऑप्शन संख्या बी सही होगा। बी जो है पारंपरिक पेयजल उपचार संयंत्रों में बने कीटाणु शोधन उत्पादों का उदाहरण नहीं है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। सॉरी, 1878 के वर्नाकुलर प्रेस एक्ट को वायसराय खाली स्थान के कार्यकाल के दौरान निरस्त कर दिया गया था। किसके कार्यकाल के दौरान निरस्त किया गया था? Lord Lansdowne, Lord Dufferin, Lord Ripon या लॉर्ड नॉर्थब्रुक। इसका सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या सी, लॉर्ड रिपन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन भारतीय रिजर्व बैंक के पहले भारतीय गवर्नर थे? ऑप्शन है PC Bhattacharya, H B R Langer, C D Deshmukh या एल के झा। सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या सी, सी डी देशमुख। आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन 1946 में मद्रास निर्वाचन क्षेत्र में से संविधान सभा के सदस्य बने थे? ऑप्शन है हंसा जीवराज मेहता, कमला चौधरी, अम्मू स्वामीनाथन या बेगम एजाज रसूल। सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या सी, अम्मू स्वामीनाथन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला है, भारत के संविधान का निम्नलिखित में से कौन सा संशोधन 1993 में नगरपालिका सरकारों को संवैधानिक रूप से मान्यता देने के लिए अधिनियमित किया गया था? पहला है 73 संविधान संशोधन, उसके बाद है 72 संविधान संशोधन, उसका 71 या फिर 74। सही जवाब होगा ऑप्शन संख्या डी, 74 संविधान संशोधन। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। अगला सवाल है, राष्ट्रीय शहरी स्वच्छता नीति के तहत कोई ऐसा शहर जो चौंतीस और छियासठ के बीच अंक प्राप्त करता है और जिसमें काफ़ी सुधार की आवश्यकता हो, वह खाली स्थान से रंग कोडित होता है। किस रंग से कोडित होता है? नीला, काला, हरा या लाल? सही जवाब होगा काला रंग से कोडित होता है। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ। अगला है, तरल अपशिष्ट जल के ऊपर तैरने वाला वसा, ग्रीस और तेल जैसा ठोस पदार्थ क्या कहलाते हैं या खालिस्तान कहलाते हैं? स्लज, कंपोस्ट, यूरिया या पीट? सही जवाब होगा स्लज, यानी कि ऑप्शन संख्या ए सही होगा। आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल है, निम्नलिखित में से किस नृत्य में नर्तक अपने सिर पर जले हुए दियों वाले बर्तनों को संतुलित रखते हैं? ऑप्शन है तमाशा, चरी, कोली या धनगरी गजा नृत्य। ठीक है, सही जवाब होगा चरी नृत्य। ठीक है, ऑप्शन संख्या बी सही होगा। आगे बढ़ते हैं अगले सवाल की तरफ और आज का आखिरी सवाल, श्री अकाल तख्त साहिब खाली स्थान परिसर के भीतर स्थित है। गुरुद्वारा बंगला साहिब, पटना साहिब, स्वर्ण मंदिर या पावंटा साहिब? सही जवाब होगा स्वर्ण मंदिर, जो ये कहाँ पड़ता है? अमृतसर में, यानी कि ऑप्शन संख्या सी सही होगा। तो आज के वीडियो में इतना ही फ्रेंड। हम लोगों ने लगभग ट्वेंटी फाइव प्रश्नों किया है। आपको इसमें से कितने प्रश्न के आंसर आते थे आप कमेंट बॉक्स में जरूर मेंशन करिए, ताकि हमें भी आइडिया लगे आपकी प्रिपरेशन किस टाइप से चल रही है, क्योंकि इस सीरीज का नाम है know your preparation, check your preparation. ठीक है, मिलते हैं इस वीडियो में, तो जय हिंद जय भारत, अपना ख्याल रखेंगे and finally thanks for watching.